हेलो दोस्तों, tense और ट्रांसलेशन अंग्रेजी बोलना कैसे शुरू करें का यह चौथा video है। इस video में हम कुछ नए वर्ड्स सीखेंगे और कुछ क्रियाओं के तीनों फॉर्म्स याद करेंगे, सीखेंगे और साथ ही हमारे दैनिक बोलचाल में यूज़ होने वाले महत्वपूर्ण प्रकार के वाक्यों का हिंदी से English बनाना सीखेंगे। तो चलिए दोस्तों, यहाँ देखते हैं क्रिया के तीनों रूप। आप जानते होंगे क्रिया क्या है। कोई भी काम जैसे आना, जाना, खाना, पढ़ना, लिखना, रहना, करना और भी बहुत सारी क्रियाएं होती हैं। उनके फॉर्म्स होते हैं, पहला फॉर्म, दूसरा फॉर्म और तीसरा form. First form, second form, third form. हम अंग्रेजी बनाते समय, हिंदी का अंग्रेजी बनाते समय इनके फॉर्म्स का यूज़ करते हैं। तो हमें सबसे पहले कुछ ज़रूरी और महत्वपूर्ण क्रियाओं के तीनों फॉर्म्स याद कर लेना चाहिए। एग्जाम्पल के तौर पर हमने यहाँ कुछ वर्ब्स के तीनों फॉर्म लिए हैं, चलिए इन्हें पहले देख लेते हैं। आना, आना की अंग्रेजी होती है कम, फर्स्ट फॉर्म, और उसका सेकेंड फॉर्म होता है केम और थर्ड फॉर्म होता है कम। इसी तरीके से जाना की अंग्रेजी होती है गो, वेंट, गॉन। खाना, खाना की अंग्रेजी होती है ईट और उसका सेकेंड फॉर्म होता है एट और थर्ड फॉर्म होता है ईटन। इसी तरीके से पढ़ाना, टीच, टॉट, टॉट। लिखना, राइट, रोट, रिटन। रहना, लिव, लिव्ड, लिव्ड। करना, do, did, done. करना मीन्स कोई भी काम करना, वह अपना काम करता है, करना, मैं अपना काम कर रहा हूँ, यानी करना यहाँ पर इसका मतलब ये है। ओके, यहाँ पर हमने इन्हीं वर्ब्स के तीनों फॉर्म लिए हैं क्योंकि इन्हीं वर्ब्स का यूज़ आगे हम हिंदी से अंग्रेजी बनाते समय करेंगे। और भी बहुत सारे वर्ब्स के तीनों फॉर्म होते हैं, आपको किसी अन्य बुक या फिर इंटरनेट पर आपको तीनों फॉर्म्स मिल सकते हैं। ओके, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा वर्ब्स के तीनों फॉर्म्स याद कर लें, बार-बार पढ़ें, प्रैक्टिस करें, वो आपके दिमाग में आ जाएंगे। अब चलिए इन वाक्यों का अंग्रेजी बनाते हैं। इन्हें हम बोलचाल में बहुत ज़्यादा यूज करते हैं। ओके, कोई भी काम अक्सर होता है तो हम ऐसे कहते हैं कि मैं ये काम करता हूँ, तुम कहाँ रहते हो, वह झूठ बोलता है, मैं झूठ नहीं बोलता हूँ, ऐसे सेंटेंसेस आते हैं। या फिर कोई काम बीत गया उसके बारे में बात करने के लिए कहते हैं तुमने मुझसे झूठ बोला, तुम वहाँ क्यों गए थे, तुम कहाँ रहते थे, यानी अब के पहले कोई काम होता था या हुआ, उसके लिए यहाँ पर कुछ सेंटेंसेस हैं। या फिर कोई काम अक्सर होता है उसके लिए कुछ सेंटेंसेस हैं।
चलिए ये सेंटेंस देखते हैं, मैं अंग्रेजी पढ़ाता हूँ। यहाँ पर एक काम हो रहा है, पढ़ाता यानी पढ़ाना काम हो रहा है। कौन कर रहा है ये काम? मैं कर रहा हूँ, यानी मैं क्या हो गया? काम को करने वाला। ध्यान दें यहाँ पर काम हो रहा है पढ़ाना, यानी क्रिया है। यहाँ पर पढ़ाना क्रिया है यानी वर्ब, और यहाँ क्रिया के साथ ता जुड़ा हुआ है। जब सेंटेंस में क्रिया के साथ ता, ती या फिर ते जुड़ा हो, ओके, और उसके बाद ह हो, यानी है, हूँ, हूँ, है हो, ये हो, तो उस है, हो, हूँ, हैं की अंग्रेजी नहीं बनती है। ध्यान रखना कि क्रिया में ता, ती, ते जुड़ा हो और उसके बाद है, हो, हो, हूँ, हैं, ये हो कोई, तो उस है, हैं, हो, हूँ की अंग्रेजी नहीं बनाते हैं। तो चलिए इसको बनाते हैं। सबसे पहले मैं की अंग्रेजी होगी, मैं की अंग्रेजी होती है आई। अब इसके बाद पढ़ाना की अंग्रेजी होती है, ओके, जो लास्ट में होता है, हमने बताया है। हूँ की तो अंग्रेजी बनेगी नहीं, इसलिए पढ़ाना की अंग्रेजी बनेगी, और पढ़ाना की अंग्रेजी होती है टीच। तो I teach, और फिर बीच में क्या बचा? अंग्रेजी यानी English, I teach English. दूसरा सेंटेंस है मैं अंग्रेजी नहीं पढ़ाता हूँ। इसमें नहीं लगा हुआ है, और हमने बताया है इसके पहले वीडियो में कि जब सेंटेंस में नहीं लगा हो तो पहले उस नहीं को छोड़ देते हैं और बचे हुए सेंटेंस को बना लेते हैं। मैं अंग्रेजी पढ़ाता हूँ, नहीं हटा दो तो क्या बचेगा? मैं अंग्रेजी पढ़ाता हूँ, और इसका अंग्रेजी बना लो पहले, तो क्या बनेगा? मैं अंग्रेजी पढ़ाता हूँ, पहले वाले के जैसा हो गया, I teach English, ऐसा ही बनेगा। अब यहाँ नहीं को जोड़ना है, नहीं मतलब नॉट, उसको कहाँ लगाएंगे? तो हमने बताया था इसके पहले वीडियो में कि नहीं कहाँ लगाते हैं। अगर सेंटेंस में is, am, are, was, were, has, have या फिर विल, ये वर्ड्स होते हैं, उसके तुरंत बाद लगा देते हैं नॉट को, ओके। तो यहाँ पर सेंटेंस में देखो इनमें से कोई है क्या? I teach English में उनमें से कोई भी वर्ड नहीं है, ना तो इज़ है, ना एम है, ना आर है, ना वाज, ना वर, ना हैज़, ना हैव और ना ही विल। तब क्या करेंगे, कहाँ पर लगाएंगे नॉट? तो जब सेंटेंस में ये शब्द ना हो और नॉट लगाना हो तब क्या करते हैं, तब एक काम करेंगे, सेंटेंस में या तो डू लगाएंगे या तो डिड लगाएंगे और उसके बाद नॉट लगाते हैं। तो यहाँ पर क्या लगाएंगे, डू की did, do लगाएंगे, क्योंकि यह प्रेजेंट की बात हो रही, वर्तमान की बात हो रही है। पढ़ाता हूँ, पढ़ाता हूँ यहाँ पर है, वह जाता है, यानी वर्तमान की बात हो रही है। मैं अक्सर ऐसा काम करता हूँ तो डू लगाएंगे। लेकिन अब के पहले की बात हो, जैसे गणित पढ़ाता था, मैंने गणित नहीं पढ़ाया था, या तुमने गणित पढ़ाया था, यहाँ पर डिड लगाते हैं। जब पहले की बात करते हैं, कोई काम पहले होता था या पहले हुआ तो डिड लगाएंगे, लेकिन कोई काम अब होता है तो डू लगाते हैं। ध्यान रखना, हमने इसके पहले एक क्रिया यानी डू का फॉर्म भी बताया है, do did done. वो do did done अलग है, वो तो क्रिया है, लेकिन जो अभी हमने बताया है कि नॉट लगाने के लिए डू और डिड लगाते हैं, ये अलग चीज़ें हैं। ओके, तो दूसरा सेंटेंस कैसे बनेगा? I teach English, इसको बनाया। अब यहाँ पर डू कहाँ पर लगाएंगे? जो भी काम करता है उसके बाद, काम कौन कर रहा है? आई, मैं, तो मैं के बाद डू लगा दो, I do, और डू के तुरंत बाद नॉट लगाएंगे, I do not teach English, ऐसा बनेगा यहाँ पर। और आपने देखा कि यहाँ पर भी हूँ की अंग्रेजी नहीं बनी है, यानी काम में ता जुड़ा है इसलिए हूँ की अंग्रेजी नहीं बनी है। तीसरा सेंटेंस देखते हैं, क्या तुम अंग्रेजी पढ़ाते हो? यह एक क्वेश्चन है, प्रश्न है। क्या तुम अंग्रेजी पढ़ाते हो? हाँ या फिर नहीं में जवाब मिलेगा। तो ऐसे प्रश्न को बनाने के लिए मैंने कहा था कि जो शुरू में क्या लगा होता है उसकी अंग्रेजी नहीं बनती है, उसकी अंग्रेजी नहीं बनती। तो हम क्या करते हैं इसके लिए, हमने कहा था जो सबसे लास्ट में होता है उसकी अंग्रेजी बनती है, लेकिन हम यहाँ पर ये देख रहे हैं कि हो की भी अंग्रेजी नहीं बनेगी, क्योंकि काम के साथ पढ़ाते यानी काम के साथ ता जुड़ा हुआ है, इसलिए उसके बाद आने वाले है, हो, हूँ, हैं की अंग्रेजी नहीं बनती, इसलिए यहाँ हो की भी अंग्रेजी नहीं बनेगी। अब तब क्या करेंगे, यहाँ पर समस्या आ जाती है, तब इसके लिए काम करना होगा, हमें कुछ न कुछ शुरू में लिखना पड़ेगा। तो क्या लिखेंगे हम, इसके लिए डू का प्रयोग करेंगे। किसका प्रयोग करेंगे? डू का प्रयोग करेंगे। सबसे पहले डू लिखेंगे, डी ओ, do. Okay, अब इसके बाद तुम लिखेंगे जो भी काम करता है, तो do you. अब बीच में क्या बचा? अंग्रेजी पढ़ाते, यानी अंग्रेजी पढ़ाना बचा। ओके, और सबसे पहले पढ़ाना लिखेंगे फिर अंग्रेजी लिखेंगे, do you teach English. तो इस तरीके से इस प्रश्न को कैसे हमने बनाया, सबसे पहले डू लगाया, फिर इसके बाद जो भी काम करता है you, do you, और फिर अंग्रेजी पढ़ाते, क्योंकि पढ़ाते बाद में आया है और अंग्रेजी पहले आया है, यानी पीछे से ट्रांसलेट करते हैं, तो पढ़ाते यानी पढ़ाना की अंग्रेजी पहले लिखेंगे।
तो do you teach English. अब चलिए इन सेंटेंसेस को देखते हैं जिसमें कोई काम बीत गया, बीते हुए समय में हो चुका काम। ओके, मैं गणित पढ़ाता था। ओके, अब नहीं पढ़ाता हूँ, पढ़ाता था। तो इसके लिए भी वही है, यहाँ भी काम में ता जुड़ा हुआ है। तो जब किसी सेंटेंस में पढ़ाता था या फिर पढ़ाया था या पढ़ाया, ये तीनों ही चीज़ें एक हैं। मैं गणित पढ़ाता था, मैंने गणित पढ़ाया या फिर मैंने गणित पढ़ाया था, ये तीनों ही सेंटेंस एक ही हैं। तीनों का मतलब एक है कि अब के पहले कोई काम हुआ या फिर होता था। ओके, तो ऐसे वाक्यों को ट्रांसलेट करने का तरीका सीखेंगे। चलिए यहाँ पर ये पहला सेंटेंस, मैं गणित पढ़ाता था, यहाँ पर था की अंग्रेजी नहीं बनेगी, ध्यान रखना। जो काम बीत गया अगर उसमें था जुड़ा हुआ है लास्ट में, तो उस था, थी, थे की अंग्रेजी नहीं बनती। तो सबसे पहले किसकी अंग्रेजी बनाएंगे? मैं की अंग्रेजी, आई। ओके, और फिर इसके बाद काम लिखेंगे जो लास्ट में है। लास्ट में क्या बचा? पढ़ाता, यानी पढ़ाना की अंग्रेजी। तो ध्यान रखें, अगर पास्ट में कोई काम हुआ है, यानी बीत गया यहाँ पर काम, तो इसके लिए सेकेंड फॉर्म का यूज करते हैं, क्रिया का सेकेंड फॉर्म यूज करेंगे। पढ़ाता यानी पढ़ाना, और पढ़ाना का फॉर्म होता है टीच, सेकेंड फॉर्म होता है taught, T A U G H T. तो यहाँ टॉट का यूज़ किया जाएगा। तो I taught और फिर गणित बचा है बीच में, यानी मैथ्स, I taught maths, मैं गणित पढ़ाता था। ओके, दूसरा सेंटेंस इसका देखते हैं, मैंने गणित नहीं पढ़ाया, या इसी को कह सकते हो मैंने गणित नहीं पढ़ाया था, दोनों का मतलब एक ही है और यहाँ पर भी था की अंग्रेजी नहीं बनेगी। तो अब सेंटेंस कितना बचा? मैंने गणित नहीं पढ़ाया। ओके, अब नहीं आ गया तो इस नहीं को पहले हटा दो। हटाने के बाद कितना बचता है? मैंने गणित पढ़ाया। अब इसका ट्रांसलेट कर लेते हैं पहले। तो मैंने गणित पढ़ाया, ये पहले जैसा हो गया, मैं गणित पढ़ाता था, मैंने गणित पढ़ाया, दोनों एक ही हैं। तो मैंने गणित पढ़ाया का बनेगा आई, फिर पढ़ाया का सेकेंड फॉर्म यानी पढ़ाना का second form taught maths, I taught maths. अब यहाँ नॉट लगाना है, नहीं की अंग्रेजी। तो नहीं की अंग्रेजी लगाने के लिए हमने कहा था कि सेंटेंस में is, am, are, was, were, has, have, will ये दिखे तो उसके बाद लगाना है, लेकिन इनमें से कुछ नहीं है तो क्या लगाएंगे? या तो डू या तो डिड. तो यहाँ डू लगाएंगे कि डिड? यहाँ डिड लगाएंगे क्योंकि ये पास्ट tense है, बीत गया है यहाँ पर काम। ओके, यहाँ पर काम होता था पहले या हो गया, इसलिए यहाँ डिड लगाएंगे। तो I taught maths में आई के बाद यानी जो काम करता है उसके बाद डिड लगा देते हैं। तो I did और उसके तुरंत बाद नॉट लगा दो। I did not taught maths, I did not taught maths. लेकिन यहाँ एक ध्यान देने योग्य बात है कि जब हम did not लगा देते हैं तो टॉट को टीच में बदल देते हैं, जो सेकेंड फॉर्म होता है उसको फर्स्ट फॉर्म में बदल देते हैं, क्योंकि यह एक रूल है कि जब सेंटेंस में डिड लग जाए, जब सेंटेंस में डिड लग जाए, चूँकि did second form होता है, हमने काम का भी एक सेकेंड फॉर्म बताया है आपको कि do did done शुरू में, तो did second form होता है, काम का सेकेंड फॉर्म, और यहाँ जो डिड हम लगा रहे हैं ये हेल्पिंग वर्ब है, ओके, जैसे is M R लगता है वैसे ही है ये। तो यहाँ पर डिड लग गया है सेंटेंस में, इसलिए सेकेंड फॉर्म नहीं हो सकता, अब कोई और सेकेंड फॉर्म नहीं हो सकता, इसलिए टॉट को हम फर्स्ट फॉर्म में चेंज कर देंगे। तो टॉट किसका सेकेंड फॉर्म है? टीच का, इसलिए टॉट की जगह टीच लिख देंगे। तो I did not teach maths. अगला सेंटेंस देखते हैं, क्या तुमने गणित पढ़ाया? जवाब दो, हाँ मैंने गणित पढ़ाया था, यानी पहले की बात हो रही, काम बीत चुका है। यहाँ पर एक क्वेश्चन है, इसलिए इस क्या की अंग्रेजी नहीं बनाएंगे। तो यहाँ पर कोई ना कोई शब्द लिखना पड़ेगा हमको, तो क्या लिखेंगे? हाँ, डू या फिर डिड लिखेंगे, लेकिन ये पास्ट की बात है ना, जो बीत गया, तो क्या लिखेंगे? डिड का यूज़ करेंगे, D I D, D I D. सबसे पहले हम लिखेंगे did, okay. अब डिड के बाद तुमने की अंग्रेजी लिखेंगे, तुम, तुमने यानी तुम की अंग्रेजी लिखेंगे, जो काम करता है। कौन पढ़ाया? तुम, ओके। तो did you, अब इसके बाद क्या बचा? गणित पढ़ाया। तो आप पीछे से अंग्रेजी बनाएंगे, पढ़ाया की अंग्रेजी पहले, फिर गणित की। तो did you, आप यहाँ पर क्या लिखेंगे? ध्यान दीजिए, यहाँ पढ़ाया यानी पास्ट tense हो गया, तो सेकेंड फॉर्म लगना चाहिए, सेकेंड फॉर्म, ओके। तो did you taught maths, did you taught maths, okay. लेकिन हमने अभी बताया एक रूल कि अगर किसी सेंटेंस में डिड का प्रयोग हो गया है तो उसमें किसी अन्य वर्ब की सेकेंड फॉर्म नहीं लगेगी, तो उसको किस में बदल देते हैं? फर्स्ट फॉर्म में। Did you taught की जगह टीच कर दो, तो did you teach maths ये हो जाएगा, और अंत में क्वेश्चन मार्क लगा दो। अब चलिए इन वाक्यों को लेते हैं। तुम कहाँ रहते हो?
तुम क्या करते हो, ऐसे सेंटेंस हम यूज़ करते हैं बोलचाल में। तो ये प्रेजेंट की बात हो रही, तुम कहाँ रहते हो, क्या करते हो अभी वर्तमान में। लेकिन तुम कहाँ रहते थे, पहले कहाँ रहते थे, तुमने क्या खाया, क्या खा चुके, ओके, तुमने क्या खाया था, मतलब पास्ट की बात हो रही जो बीत गया है। तो वही है यहाँ पर एक क्वेश्चन की बात हो रही है, ओके। तो तुम कहाँ रहते हो, यह क्वेश्चन है, इसमें हमें बताना पड़ेगा कि हम अपनी जगह का नाम बताएंगे कि घर में रहते हैं या बाहर रहते हैं या अपने गांव में रहते हैं या शहर में रहते हैं या दिल्ली में रहते हैं या मुंबई में रहते हैं या अब्रॉड रहते हैं, कहीं भी आपको कुछ न कुछ बताना पड़ेगा। तो जब ऐसा क्वेश्चन आए तो उसमें क्या करते हैं, जो क्वेश्चन वर्ड होता है उसकी अंग्रेजी सबसे पहले लिखते हैं। तुम कहाँ रहते हो, यहाँ पर कहाँ क्वेश्चन वर्ड है, इसकी अंग्रेजी सबसे पहले लिखेंगे, ओके। अब इसके बाद वही पुराना रूल कि जो सबसे लास्ट में होता है उसको लिखते हैं। क्योंकि यहाँ हो की अंग्रेजी बनेगी नहीं, ओके, क्योंकि रहना में ता जुड़ा है इसलिए हो की अंग्रेजी नहीं बनेगी। तब यहाँ कुछ न कुछ तो रखना पड़ेगा हमें, तो क्या रखेंगे, डू का प्रयोग करेंगे, ओके। तो वेयर do, अब इसके बाद जो काम करता है तुम, वेयर do you, तुम की अंग्रेजी you, where do you. अब क्या बचा, रहना यानी रहते, live, where do you live, okay. इसी प्रकार से तुम क्या करते हो, वही चीज़ है, आप बताओगे कि मैं पढ़ाता हूँ, मैं ये काम करता हूँ, मैं घर पे किसानी करता हूँ या मैं किसी बैंक में ये काम करता हूँ, कुछ न कुछ आप बताओगे, मैं डॉक्टर हूँ, इस तरीके से कुछ न कुछ आप बताओगे ना। मतलब यह है यस नो वाला क्वेश्चन नहीं है, इसमें भी जो क्वेश्चन वर्ड होता है उसकी इंग्लिश सबसे पहले लिखते हैं। तो क्वेश्चन वर्ड है क्या, तो क्या की इंग्लिश सबसे पहले लिखेंगे, what, W H A T, what. अब इसके बाद क्या करेंगे, जो सबसे लास्ट में उसकी अंग्रेजी लिखने का रूल है, लेकिन यहाँ हो की अंग्रेजी बनेगी नहीं क्योंकि करना, करना में ता जुड़ा है, करते, तो कुछ न कुछ तो रखना पड़ेगा। क्या रखें, डू का यूज़ करेंगे क्योंकि यह present tense है, वर्तमान है, इसलिए डू का यूज़ करेंगे। तो what do, अब तुम की अंग्रेजी लिखेंगे, जो काम करता है उसको लिखते हैं उसके बाद what do you. अब करना, करना की अंग्रेजी क्या होती है, मैंने पहले बताया है शुरू में वीडियो के कि do did done, do मतलब करना होता है, तो डू लिखेंगे यहाँ पर, what do you do. यहाँ दो डू आ गया है, जो लास्ट वाला डू है what do you do, वह करना है, और जो हमने what do यहाँ पर लगाया है, ये डू, ये वाला डू है, एक हेल्पिंग वर्ब है। इसी तरीके से तुम कहाँ रहते थे, यहाँ भी कहाँ की अंग्रेजी सबसे पहले लिखेंगे, वेयर। अब थे की अंग्रेजी बनेगी नहीं, ओके, तो वेयर, अब यहाँ कुछ न कुछ रखना पड़ेगा तो डिड का यूज करेंगे। Where did, D I D, where did, अब तुम की अंग्रेजी यू, रहना मतलब होता है live, L I V E. Where did you, वैसे हम लिव्ड कहेंगे, क्या कहेंगे, लिव्ड, क्योंकि पास्ट tense है, बीत गया। लेकिन हमने एक रूल बताया कि जब सेंटेंस में डिड लग जाए तो सेकेंड फॉर्म का यूज़ नहीं होता, इसलिए लिव्ड के स्थान पर लिव कर देंगे। तो where did you live, okay. और दूसरा, तुमने क्या खाया था या, या फिर तुमने क्या खाया था कि अंग्रेजी बननी नहीं है, दोनों का मतलब एक ही है। यहाँ भी मैंने सेव खाया या मैंने खाना खाया, ओके, तो इसका भी ट्रांसलेशन उसी तरह से होगा। क्या की अंग्रेजी सबसे पहले लिखेंगे, व्हाट, और फिर जो लास्ट में उसकी अंग्रेजी तो लिखेंगे नहीं, तो कुछ न कुछ लिखना होगा, तो क्या लिखेंगे, did, what did, और फिर जो काम करता है, खाया कौन, तुम, तुम की अंग्रेजी लिखोगे व्हाट डिड यू, और फिर खाया की अंग्रेजी, तो खाना ईट होता है तो एट हो जाएगा, व्हाट डिड यू एट, लेकिन एट नहीं होगा क्योंकि डिड लगा है, इसलिए एट सेकेंड फॉर्म होता है, ए टी ई, उसको फर्स्ट फॉर्म में लिख दो, what did you eat, okay. And if you think the video was helpful to you, please share it. And if you're watching the channel for the first time, please subscribe to the channel to get notified when I upload new videos. Thanks for watching.